36 गण में कॉंग्रेस सरकार के साड़े तीन साल पूरे हो चुके हैं लिकिन धाई-डाई साल के मुख्यमंत्री का मुद्दा अभी भी राजितिक गलियारों में चर्चाओं में बना हुआ है प्रादेश के स्वास्त मंत्री टीयस सिंग देव ने एक बार फिर धाई-डाई साल के मुख्यमंत्री के मुद्दे पर बड़ा बयान दिया है 36 गड़ के स्वास्त मंत्री टीए सिंग देव का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जिसमें वह कह रहे हैं कि मुख्य मंत्री नहीं बन पाया हूँ पता नहीं मौकर लगेगा या नहीं अगर ऐसा होता है तो ये इस्तिती आज नहीं होती recording नहीं हो रहा है मैं सोच कर बोल रहा हूँ इस वीडियो में स्वास्त मंत्री टीए सिंग देव साफ करते हुए दिख रहे हैं कि मंत्री बन पाया हूँ पर कई बार लाचार महसूस करता हूं जायस चीज अब नहीं हो पाता है तो मेरा मिल मी दुखता है मैं छोटा हूं अभी नाम बस राजा महराजा है राज पाट आप लोगों को सौब दिया हूं अब राजा कौन जिसे पबलिक ने बताया है और पास वालों के लिए आज का र कर्माता रहा है मुख्यमंत्री बुपेश बगेल और स्वास्त मंत्री ने कभी इस मुद्दे पर खुल कर अपनी बात नहीं रखी दरसल यह कोई पहला मौका नहीं है जब टिये सिंग देव ने इस तरह का बयान दिया हो वह पहले भी इस तरह के बयान देते रहे हैं इस से पहले जब उनसे इस मुद्दे पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि दो दिन के मुख्यमंत्री भी रहे और 15 साल के भी किसी की कार अवदी फिक्स नहीं है आला कमान चीसे चाहे मुख्यमंत्री बना सकता है जबकि अब फिर उन्होंने यह बयान देकर चर्चाओं का बा बुपेश बगेल और टीए सिंग देव का नाम मुख्यमंत्री की रेस में सबसे उपर था हाला कि आला कमान ने बुपेश बगेल को मुख्यमंत्री बनाया लेकिन उस समय ऐसी चर्चाएं चली कि कॉंग्रेस आला कमान ने राज्य में 1,5 साल का फार्मूला तै किया है जिस इसके तहट बुपेश बगेल 2,5 साल के लिए मुख्यमंत्री रहेंगे वहीं बाकी के 2,5 साल के लिए किसी अनवरिष्ट नेता को मौका दिया जाएगा उस वक्त भी मुख्यमंत्री के संभावित नामों में टीए सिंग देव का नाम शामिल था बता दे बुपेश बगेल के कारेकाल को अब 3,5 साल का वक्त भी चुका है लिकिन राज्य में मुख्यमंत्री नहीं बदला गया हाला कि 36 गड़ की सियासत में नेताओं के बयान बाजी के बाद इस मुद्दे पर चर्चाएं शुरू हो जाती हैं तीय सिंग देव कई बार इस मुद्दे पर बात कर च क्युद थाओं के बात कर च्ख बात कर दो